स्टूडेंट्स वेलकम टू मेगा डी क्लासीज आपके अनिमल टीशू में जो लाज्ट टीशू है डैट इस दा नीूरल टीशू जिसको आप नर्वस टीशू भी बोल सकते हो क्योंकि हमारा जो नर्वस सिस्टम है जो ब्रेन और बाकी नर्व से मिलके बनाओता है जिसकी व हमारी बॉड़ी में कंट्रोल और कोडिनेशन यानकी नियंत्रन हो पाता है वो इसी टीशू की वज़े से पॉसीबल है यानि कि हमारे आसपस कोई भी अगर चींज हो रहा है तो हमारा शरीर उसके खिलाफ की तरीके से रिस्पोंस देता है उस सबको नर्वस टीशू कंट् लग नर्वस टीशू का सबसे छोटा पाटह यूनिट है यह एकसाइटीवल सेल्स के थोड़ा से स्टीमॉलस मिलते ही है एकसाइट हो जाते रोपने काम पर लग जाते हैं इसके अलावा जो नियूरो गलियल सेल्स है जिनसे बाकी का नियूरल सिस्टम बना हुए वह तो जैसे ही एक neuron stimulate हो जाता है मतलब उसको सिगनल मिल जाता है तो उसके अंदर एक current दोड़ता है एक electrical disturbance दोड़ती है जो उसकी plasma membrane से होती हुई जाती है और जैसे disturbance उसकी नव एंडिंग पर पहुंचेगी तो उसकी वजह से जो दूसरे neurons वह भी जुर जाएंगे जैसे कि मैं आपको यहाँ पर बताओं अगर आपने थोड़ा सा आपको 10th का ध्यान हो अगर यह आपकी एक tantryka कोशिका है तो इसी तंत्रीका कोशिका के साथ आपके दूसरी तंत्रीका कोशिका भी जुड़ी होगी, तो जब आप एक तंत्रीका में मैसेज भीजोगे तो वो एक्टिवेट होकर उस मैसेज को दूसरी के पास लेके जाएगी, दूसरे से वो मैसेज तीसरे में जाएगा and so on, तो लिए कोई नुकीली चीज़ है कोई गरम जीज़ आप इमीजेटली उसके हिसाब से वैसी प्रतिक्रिया करोगे तो एग्जेक्टली प्रोसेस कैसे होता है कौन कौन से कैमिकल्स रिलीज होता है वह सवं अगें लास्ट उनिट में करेंगे बट फॉर दा टाइम यू है तो र करते हैं और इसको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करते हैं और मेली नूरल टीशू का काम होता है हमारी बॉडी में कंट्रोल और कॉडिनेशन का जब भी हमारे को किसी भी तरह का कोई स्टीमूलस मिलता है हमारे एंवायर्मेंट में किसी भी तरह का बदलाव होता है तो नू other time इतना भी अगर आप कर लोगे तो that is sufficient.